Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में। आज के वीडियो में मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है आज की क्लास, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। तो आज पढ़, पढ़ने वाले हैं रोजाना प्रयोग होने वाले छोटे छोटे वाक्य। जी हाँ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये वाली क्लास हो जाती है क्योंकि मैं आपको बताती हूँ ढेर सारे छोटे छोटे वाक्य जो कि मुश्किल से दो या तीन शब्दों से मिलकर के बने हुए होते हैं। जी हाँ, पूरा का पूरा वाक्य जो है मुश्किल से दो या तीन शब्दों से मिलकर के बना हुआ होता है और आपको लगता है बड़ा ही आसान, आप कर लेते हैं इसे बड़े अच्छे से याद और करेंगे अगर रिवाइज तो बोल सकेंगे बहुत जल्दी फ्लुएंट इंग्लिश। जी हाँ, इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं हिंदी बोलते वक्त भी बीच बीच में कहीं कहीं पर, जिससे आपको सामने वाले को ये समझ ही नहीं आएगा कि आप अंग्रेजी अभी सीख ही रहे हैं और आप तो अंग्रेजी बोल ही पाएंगे। क्लियर? तो चलिए आज जान लेते हैं कौन से हैं वो छोटे छोटे वाक्य। ऐसे छोटे छोटे वाक्यों की ढेर सारी क्लासेस ऑलरेडी चैनल पे अवेलेबल हैं, ये भी उनमें से एक क्लास है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं तो पता तो चल गया होगा क्लास कितनी इंपॉर्टेंट होने वाली है और आपको अगर आगे ऐसी ही क्लासेस चाहिए तो करना पड़ेगा आपको चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल मत भूलेगा, यानी कि सब्सक्राइब बटन के बगल में जो एक घंटी बनी हुई है उसे दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए सबसे पहले आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, साथ ही साथ ये वाली क्लासेस के जैसी ढेरों क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए आप कर सकते हैं हमें किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की क्लास और जान लेते हैं कौन से हैं वो छोटे छोटे वाक्य जो कि रोज प्रयोग होते हैं। सबसे पहला वाक्य है ये अच्छा है, ये अच्छा है या यह अच्छा है। क्या बोलेंगे? अच्छा मतलब गुड या नाइस। तो यहाँ पे हम लोग इनफॉर्मल वे में बोल रहे हैं कि हाँ अच्छा है, मतलब आपको बड़ा अच्छा नहीं लगा बट अच्छा है। सो आप बोल सकते हैं it is nice, it is nice, यह अच्छा है, इट इज नाइस. वह दुखी है, वह दुखी है, ही इज सैड, वह दुखी है, he is sad. You are honest, honest मतलब ईमानदार, सच्चा, आप सच्चे हो, यू आर ऑनेस्ट, आप सच्चे हैं या आप ईमानदार हैं, यू आर ऑनेस्ट. ये हल्का है, आपने खरीदा गहना, गहना लगा आपको हल्का, ये हल्का है, क्या बोलेंगे? It is light, it is light. ये बिजली वाला लाइट नहीं, ये हल्का वाला लाइट है। इट इज लाइट, यह हल्का है।
She is graceful. जी हाँ, ब्यूटीफुल तो आपने सुना होगा, पर ग्रेसफुल भी खूबसूरती को किसी की बताने के लिए इस्तेमाल आप कर सकते हैं। काफी स्टैंडर्ड सा शब्द है, इस्तेमाल करेंगे। बिल्कुल बड़ा अच्छा वोकैबुलरी है, बड़ा अच्छा वर्ड है। आप ब्यूटीफुल तो सारे इस्तेमाल करते हैं, ग्रेसफुल इस्तेमाल करके देखिए। वह सुंदर है, she is graceful. वह सुंदर है। आप चाहें तो शी इज ब्यूटीफुल भी बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, गलत नहीं होगा, लेकिन आप चाहें तो ग्रेसफुल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। She is graceful. बढ़ते हैं आगे। ये सस्ता है, इट इज चीप. ये सस्ता है, इट इज चीप. ये सस्ता है। ये महंगा है, इट इज एक्सपेंसिव. एक्सपेंसिव मतलब महंगा, ये महंगा है, it is expensive. It is stupidity, यह मूर्खता है। इट इज स्टुपिडिटी. स्टूपिड सुना है, मतलब क्या होता है? मूर्ख, और स्टुपिडिटी मतलब मूर्खता। इट इज स्टुपिडिटी, यह मूर्खता है। ही इज स्टाउट. स्टाउट एक नया शब्द आया हमारे पास, स्टाउट। स्टाउट मतलब रूखा, एकदम अड़ियल, रूड, बदतमीजी से बात करने वाला। ही इज स्टाउट, वह रूखा है, एकदम उखड़ा उखड़ा रहता है, अच्छे से बात नहीं करता। ही इज स्टाउट. ऐसे लोगों के लिए आप इस शब्द का इस्तेमाल कर सकते हैं। आई एम अनहैप्पी, मैं खुश नहीं हूं या मैं नाखुश हूं, दोनों ही जगहों पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आई एम अनहैप्पी, मैं खुश नहीं हूं या मैं नाखुश हूं। I am unhappy. It is right, यह सही है। इट इज राइट, यह सही है। It is right. Food is tasty, खाना स्वादिष्ट है। फूड इज टेस्टी, टेस्टी मतलब स्वादिष्ट, स्वाद से परिपूर्ण, स्वाद से भरा हुआ, टेस्टी। इट इज टेस्टी यानी कि यह स्वादिष्ट है, या फूड इज टेस्टी मतलब खाना स्वादिष्ट है। बढ़ते हैं आगे। वह कमजोर है, शी इज वीक. चाहे तो ही इज वीक भी बोल सकते हैं। क्यों शी इज वीक बोलते हैं? मतलब कि किसी फीमेल की बात कर रहे हैं, और ही इज वीक बोलते हैं तो मतलब किसी मेल मेंबर की बात कर रहे हैं, यानी किसी पुरुष की बात कर रहे हैं। सो आपकी मर्जी है, आप जिसको भी संबोधित करना चाहें। अगर आप बोलते हैं ही इज वीक तो हिंदी तो सेम रह जाएगा, वह कमजोर है मतलब किसी पुरुष की बात कर रहे हैं। शी इज वीक हिंदी सेम रह जाएगा, वह कमजोर है यानी कि आप यहाँ पे किसी महिला की बात कर रहे हैं। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। इट इज फॉल्स यानी कि ये गलत है।
It is false, ये गलत है। It is false. He is a liar. Liar बड़ा अच्छा सा शब्द है। He is a liar, वह झूठ झूठा है। झूठ मतलब लाई, झूठा मतलब liar. He is a liar, वह झूठा है। He is a liar. I am quiet, मैं शांत हूं। I am quite, quite मतलब शांत रहना, एकदम शांत, जो चीज शांत होती है। I am quite, मैं शांत हूं। You are active, आप फुर्तीले हैं। You are active, आप फुर्तीले हैं। You are active. बढ़ते हैं आगे। He is kind. Kind का मतलब क्या होता है? काइंड का मतलब होता है जिसके दिल में दया की भावना होती है। He is kind, वह दयालु है। जिसके दिल में दया है वो दयालु है। He is kind, वह दयालु है। स्पीक योर माइंड, अपने मन की बात कहें। स्पीक योर माइंड, जब हम लोग किसी से पूछते हैं ना कि अरे मन में क्या चल रहा है बताओ ना, तो क्या बोल सकते हैं? स्पीक योर माइंड, यानी कि आपके दिल दिमाग में जो चल रहा है उसे बताएं। Speak your mind. Speak softly, धीरे बोलो। स्पीक सॉफ्टली, धीरे बोलो। स्पीक सॉफ्टली। स्पीक लाउडली, जोर से बोलो। स्पीक लाउडली, जोर से बोलो। एब्सोल्युटली राइट, यानी कि बिल्कुल सही। एब्सोल्युटली राइट, यानी कि बिल्कुल सही। Absolutely right. Keep it up, यानी कि बहुत बढ़िया। कीप इट अप क्यों बोलते हैं? जब किसी को शाबाशी देनी हो, किसी के काम से बहुत खुश हो हम लोग, तो उन्हें शाबाशी देने के लिए बोल सकते हैं कीप इट अप, यानी कि बहुत बढ़िया। Keep it up. Hats off to you, यानी कि आपको सलाम, मतलब आप किसी को अप्रिशिएट कर रहे हैं कि भाई तुमने जो काम किया ना मेरे से नहीं हो पाएगा। हैट्स ऑफ टू यू मतलब क्या काम किया है, कमाल काम किया। इसके लिए आप क्या बोल सकते हैं? Hats off to you. Clear है? चलिए बढ़ते हैं आगे। गो अहेड, आगे बढ़ें। गो अहेड, आगे बढ़ें। गेट लॉस्ट, दफा हो जाओ या निकल जाओ। गेट लॉस्ट, जब आप किसी पे गुस्सा हो और आप बोलना चाहते हैं कि भागो यहां से, निकलो यहां से, तो आप क्या बोल सकते हैं? गेट लॉस्ट, यानी कि दफा हो जाओ यहां से या निकलो यहां से या निकल जाओ मेरी नजरों के सामने से, यानी कि गेट लॉस्ट। बढ़ते हैं आगे। हाउ अबाउट यू, आप कैसे हैं? हाउ अबाउट यू, आप कैसे हैं? ये कब बोलेंगे? जब किसी ने आपसे पूछा हाउ आर यू, आपने कहा I am fine. How are you मतलब आप कैसे हैं। आपने कहा मैं ठीक हूं, I am fine. उसके बाद अगर बात आपको बढ़ानी हो तो क्या बोलेंगे? आप पूछेंगे ना क्या सामने वाला कैसा है, क्या वो वहीं पे बात रोक करके चले जाएंगे? नहीं ना, पूछेंगे क्या सामने वाला कैसा है। आप कैसे हैं, इन रिटर्न क्या पूछते हैं? आप कैसे हैं मतलब हाउ अबाउट यू, आप कैसे हैं।
बी रेडी, तैयार रहो। बी रेडी, तैयार रहो। गेट रेडी, तैयार हो जाओ। गेट रेडी, तैयार हो जाओ। कब इस्तेमाल करते हैं गेट रेडी का? जैसे मान के चलिए आपको पार्टी में जाना है, अचानक पता चला पार्टी में जाना है, घर पे आपके किसी को नहीं पता कि पार्टी में जाना है। आप ऑफिस से घर आएंगे या आप बाहर गए हैं, आप कहीं से भी घर वापस आएंगे और आप अचानक बोलते हैं चलो चलो तैयार हो जाओ, बाहर जा रहे हैं हम लोग, या चलो चलो तैयार हो जाओ, पार्टी में जा रहे हैं। सो गेट रेडी यानी कि तैयार हो जाओ। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। व्हाट्स न्यू, नया क्या है? व्हाट्स न्यू कब यूज कर सकते हैं नया क्या है? व्हाट्स न्यू जब दुकान में आप गए कुछ खरीदने तो दुकान वाले को पूछ सकते हैं कि व्हाट्स न्यू यानी कि नया क्या है, क्या नया लाए हैं, क्या नया कलेक्शन है आपके पास। ये तो आम बात हो गई। और किसको पूछ सकते हैं आप? किसी दोस्त से बहुत वक्त बाद मिले हैं तो क्या पूछ सकते हैं कि व्हाट्स न्यू, मतलब और क्या नया चल रहा है लाइफ में बताओ, व्हाट्स न्यू। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। टू एक्सपेंसिव, बहुत महंगा। देखिए टू का मतलब आप याद रखिए, टू का मतलब क्या होता है? टी डबल ओ टू मतलब होता है बहुत। एक्सपेंसिव का मतलब अभी अभी बताया महंगा, यानी कि बहुत महंगा। बढ़ते हैं आगे। You to, आप भी। You to, आप भी। देखिए टू का मतलब भी भी होता है। टी डबल ओ के ऊपर ऑलरेडी क्लास आ चुकी है, नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाइए देख लीजिएगा। और अगर वहां पे भी नहीं मिलती है तो व्हाट्सएप कर लीजिएगा, आपको बिल्कुल क्लास भेज दी जाएगी। टी डबल ओ टू मतलब होता है भी, मतलब भी होता है भी। जी हाँ, इसका और मतलब भी होता है, इसका मतलब बहुत भी होता है और भी भी होता है, ठीक है। तो you to यानी कि आप भी कब इस्तेमाल करते हैं इसका? जब आपसे कोई बोले कि अपना ख्याल रखना, तो आप सामने वाले को क्या बोलेंगे? आप भी, यानी कि you to. Clear है? बढ़ते हैं आगे। लेट it be, रहने दो। लेट it be, रहने दो। Let it be. Stop writing, लिखना बंद करो। स्टॉप राइटिंग, लिखना बंद करो। कीप राइटिंग, लिखते रहो। कीप राइटिंग, लिखते रहो। कीप डिस्टेंस, दूरी बनाए रखें। कीप डिस्टेंस, दूरी बनाए रखें। डोंट बी लेट, देर मत करो। डोंट बी लेट, देर मत करो। Don't be late. Get away, दूर हो जाओ। गेट अवे, दूर हो जाओ। गेट अवे। गेट ऑफ यानी कि उतर जाओ। गेट ऑफ यानी कि उतर जाओ। आप मान लीजिए किसी ऊंचे जगह पे खड़े हैं और अगर नीचे आप किसी को बोल रहे हैं, कोई ऊंचे जगह पे खड़ा है, आपको बोलना है उतर जाओ, तो क्या बोलेंगे? गेट ऑफ यानी कि उतर जाओ। गेट ऑफ, उतर जाओ।
Listen carefully, ध्यान से सुनो। लिसन केयरफुली, केयरफुली मतलब ध्यान से, लिसन मतलब सुनना। लिसन केयरफुली, ध्यान से सुनो। Listen carefully. Let it go, जाने दो। लेट इट गो, जाने दो। लीव मी अलोन, मुझे अकेला छोड़ दो। लीव मी अलोन, मुझे अकेला छोड़ दो। Leave me alone. Walk fast, तेजी से चले। वॉक फास्ट, तेजी से चलो या तेजी से चलें। वॉक फास्ट। लीव इट, रहने दीजिए। लीव इट, रहने दीजिए। लीव इट। वॉक स्लोली, धीरे चलो। वॉक स्लोली, धीरे चलो। वॉक स्लोली। कैरी ऑन, लगे रहो। कैरी ऑन, लगे रहो। कैरी ऑन। कम ऑन, आ जाओ। कम ऑन, आपने देखा होगा टीवी में कई बार, मतलब जब कोई कुछ, अगर कोई सीन चल रहा है जहां पे बोला जाता है कम ऑन, कम ऑन, मतलब क्या होता है इसका? आ जाओ, कम ऑन, आ जाओ, आ जाओ, कम ऑन। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। कम अलोंग, अलोंग मतलब क्या होता है? साथ। कम अलोंग, साथ चलो। कम अलोंग, साथ चलो। बढ़ते हैं आगे। शी इज स्टबॉर्न, स्टबॉर्न का मतलब जिद्दी, हठी, अड़ियल। शी इज स्टबॉर्न, वह जिद्दी है। शी इज स्टबॉर्न, वह जिद्दी है। She is stubborn. You are lazy, lazy मतलब क्या होता है? आलसी। तुम आलसी हो या आप आलसी हो या आप आलसी हैं। You are lazy. Food is stale, खाना बासी है। फूड इज स्टेल, खाना बासी है। स्टेल का मतलब होता है बासी। फूड इज स्टेल. बढ़ते हैं आगे। इट इज इंट्रिकेट, यह जटिल है। इंट्रिकेट यानी कि कॉम्प्लिकेटेड, जटिल, एकदम मुश्किल वाला। इट इज इंट्रिकेट, ये जटिल है। ही इज सेल्फिश, वह मतलबी है। ही इज सेल्फिश, वह मतलबी है। He is selfish. It is useful, यह उपयोगी है। इट इज यूजफुल, यह उपयोगी है। It is useful. It is useless, ये फालतू है। इट इज यूजलेस, यह है फालतू है। It is useless. It will do the work, ये काम करेगा। It will do the work, ये काम करेगा। It will do the work. It is empty, यह खाली है। इट इज एम्प्टी, यह खाली है। It is empty.
It is too big, ये कितना बड़ा है। It is too big, ये कितना बड़ा है या ये बहुत बड़ा है। It is too big. बढ़ते हैं आगे। It is too small, ये बहुत छोटा है। It is too small, यह बहुत छोटा है। It is too small. It is your fault, यह आपकी गलती है। It is your fault, यह आपकी गलती है। It is your fault. It is interesting, यह दिलचस्प है। It is interesting, यह दिलचस्प है। It is interesting. He is blind, वह अंधा है। अंधा को क्या कहते हैं? ब्लाइंड, मतलब जिनको दिखाई नहीं देता उनको अंग्रेजी में कहते हैं ब्लाइंड। He is blind, वह अंधा है। She is dumb, dumb जो है एक शब्द है जो इस्तेमाल होता है जो लोग बात नहीं कर सकते उनके लिए इस्तेमाल होता है। मूक होते हैं जो लोग, वह गूंगा है, वह she is dumb. Clear है? बढ़ते हैं आगे। He is deaf, यानी कि जिनको सुनाई नहीं देता, वह बहरा है। He is deaf. Clear है? बढ़ते हैं आगे। He is fake, वह नकली है। He is fake, वह नकली है। He is fake. I am outside, मैं बाहर हूं। I am outside, मैं बाहर हूं। I am outside. Clear है? बढ़ते हैं आगे। बी एट होम, घर पर रहो। बी एट होम, घर पर रहो। Be at home. Don't go out, बाहर मत जाओ। Don't go out, बाहर मत जाओ। Don't go out. Keep distance, दूरी बनाए रखें। Keep distance. Do you cough, क्या आपको खांसी है? Do you कफ, क्या आपको खांसी है? या do you have कफ, क्या आपको खांसी है? Do you have cough. Clear है? क्या हो जाएगा? Do you have cough, क्या आपको खांसी है? क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। Don't touch anyone, किसी को मत छुओ। Don't touch anyone, किसी को मत छुओ। Don't touch anyone. Do you have a fever, क्या आपको बुखार है? Do you have a fever, क्या आपको बुखार है? Do you have a fever. Keep gargling, गरारे करते रहें। गार्गलिंग मतलब क्या होता है? खांसी हो जाती है हमें तो गर्म पानी से गरारे करते हैं ना, that is in English called as gargling. Keep gargling. बढ़ते हैं आगे। वियर क्लीन क्लोथ्स, साफ कपड़े पहने। वियर क्लीन क्लोथ्स, साफ कपड़े पहने। Wear clean clothes.
Don't roam outside, बाहर ना घूमे या बाहर मत घूमो। Don't roam outside बोलते हैं ना अपने बच्चों को, बाहर, अरे बाहर मत घूमो। Don't roam outside, बाहर ना घूमे, बाहर मत घूमो। Don't roam outside. I have a sore throat, sore मतलब खराब। I have a sore throat, मेरा गला खराब है, मतलब हल, हल्की सी खराश है गले में, उसको कहते हैं सोर थ्रोट, है ना, गला थोड़ा खराब है, sore throat. I have a sore throat, मेरा गला खराब है। I will stay inside, मैं अंदर ही रहूंगा। I will stay inside, मैं अंदर ही रहूंगा। I will stay inside. Be alone, अकेले रहना। बी अलोन, अकेले रहना। बी हेल्दी, स्वस्थ रहो। बी हेल्दी, स्वस्थ रहो। बढ़ते हैं आगे। स्टे अवे, दूर रहो। स्टे अवे, दूर रहो। Don't touch, मत छुओ। Don't touch, मत छुओ। Don't touch. Take care, ख्याल रखना। टेक केयर, ख्याल रखना। स्टे सेफ, सुरक्षित रहें। स्टे सेफ, सुरक्षित रहें। बढ़ते हैं आगे। स्टे इनसाइड, अंदर रहना। स्टे इनसाइड, अंदर रहना। बी ऑप्टिमिस्टिक, आशावादी बनो, यानी कि पॉजिटिव। ऑप्टिमिस्टिक किनको बोलते हैं? जो लोग आशावादी होते हैं, हमेशा पॉजिटिव रहते हैं चीजों को लेकर के, है ना, नेगेटिव फीलिंग्स नहीं आने देते। तो बी ऑप्टिमिस्टिक, आशावादी बनो। सेव योर सेल्फ, अपने आप को बचाओ। सेव your self, अपने आप को बचाओ। अगर मान के चलिए बर्फ पड़ रही है, आप ऐसे ही निकल गए, तो क्या बोलते हैं पेरेंट्स? अरे खुद बचो, अपने आप को बचाओ, सेव your self. बढ़ते हैं आगे। बी क्लीन, साफ रहें। बी क्लीन, साफ रहें। प्रोटेक्ट अदर्स, दूसरों की रक्षा करें। प्रोटेक्ट अदर्स, दूसरों की रक्षा करें। Protect others. He has a cold, उसे जुकाम हो गया है या उसे जुकाम है। He has a cold, उसे जुकाम है या उसे जुकाम हो गया है। That's where it is, वह वहां है। जब आप कोई चीज ढूंढ रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, मिल नहीं रही है, अचानक दिख गई, तो आप क्या बोलते हैं? अरे वहां है, वो वहां है, है ना, यानी कि that's where it is, that's where it is. बढ़ते हैं आगे। That's why, यानी कि इसलिए। That's why यानी कि इसलिए। Not any more, अब और नहीं। Not any more, अब और नहीं। स्पीक फ्रैंकली, खुलकर बोलो। स्पीक मतलब बोलना, फ्रैंकली मतलब खुलकर बोलना, है ना, खुलकर मतलब अपने आप को एक्सप्रेस करना। स्पीक फ्रैंकली, खुलकर बोलो, आराम से बोलो। Speak frankly. Bit by bit, थोड़ा थोड़ा करके। बिट बाय बिट, थोड़ा थोड़ा करके। टाइम एंड अगेन, bar bar. Time and again, bar bar.
एट इंटरवल्स यानी कि अंतराल पर। एट इंटरवल्स यानी कि अंतराल पर। हाउ मेनी टाइम्स यानी कि कितनी बार। हाउ मेनी टाइम्स यानी कि कितनी बार। हाउ मच यानी कि कितना। हाउ मच यानी कि कितना। फ्रॉम टाइम टू टाइम यानी कि समय समय पर। डॉक्टर बोलते हैं ना समय समय पर दवाई देते रहें, यानी कि फ्रॉम टाइम टू टाइम, समय समय पर, यानी कि from time to time. Not at all यानी कि हरगिज नहीं। नॉट एट ऑल यानी कि हरगिज नहीं। नॉट एट ऑल. क्लियर है? क्या है? वह रोया। अब यहाँ पे हो सकता है क्योंकि यहाँ पे हमने बोला ही है तो हमने बोला वह रोया। क्यों? क्योंकि ही का मतलब क्या होता है? ही किसको सिंबलाइज करता है? किसी मेल मेंबर के बारे में बात कर रहे हैं, इस चीज को बताता है। अगर यहाँ पे होता शी क्राइड तो क्या हो जाता? अब शी क्राइड होता तो हो जाता वह रोई। शी मतलब किसी फीमेल के बारे में बात कर रहे हैं, यानी कि किसी लड़की के बारे में बात कर रहे हैं, तो शी क्राइड यानी कि वह रोई। बढ़ते हैं आगे। शी थॉट, उसने सोचा। शी थॉट, उसने सोचा। शी थॉट. बढ़ते हैं आगे। यू लाइड टू मी, आपने मुझसे झूठ बोला। लाई का मतलब एल आई ई, लाई का मतलब क्या होता है? झूठ। यू लाइड टू मी, आपने मुझसे झूठ बोला। यू लाइड टू मी. बढ़ते हैं आगे। आई स्पोक, मैंने बताया। आई स्पोक, मैंने बताया। आई स्पोक. बढ़ते हैं आगे। वी डांस्ड, हम नाचें। वी डांस्ड, हम नाचें। वी डांस्ड. बढ़ते हैं आगे। देन एंड देयर यानी कि तभी के तभी। देन एंड देयर यानी कि तभी के तभी। देन एंड देयर. बढ़ते हैं आगे। आई ट्राइड यानी कि मैंने कोशिश की। आई ट्राइड, मैंने कोशिश की। I tried. You tried, आपने कोशिश की। यू ट्राइड, आपने कोशिश की। यू ट्राइड. अगला है शी सैंग अ सॉन्ग, उसने एक गाना गाया। शी सैंग अ सॉन्ग, उसने एक गाना गाया। She sang a song. She smiled, वह हंसी। शी स्माइल्ड, वह हंसी। She smiled. I laughed, मैं हंसा। आई लाफ्ड, मैं हंसा। आई लाफ्ड. आगे बढ़ते हैं। ही वॉक्ड, वह चला। ही वॉक्ड, वह चला। He walked.
Have your से यानी कि अपनी बात रखो। Have your से अपनी बात रखो। Have your say. Birds flew पक्षी उड़ गए। बर्ड्स फ्लू पक्षी उड़ गए। Birds flew. He went to the school वह स्कूल चला गया। He went to the school वह स्कूल चला गया। He went to the school. Little by little यानी कि थोड़ा थोड़ा करके। लिटिल बाय लिटिल यानी कि थोड़ा थोड़ा करके। लिटिल बाय लिटिल। बढ़ते हैं आगे। नथिंग मच यानी कि ज्यादा कुछ नहीं। नथिंग मच यानी कि ज्यादा कुछ नहीं। नथिंग मच। जैसे कई बार हम लोग दोस्तों से मिलते हैं, दो बहुत दिन बाद मिले हैं, दोस्त पूछते हैं ना और बताओ भाई क्या चल रहा है, तो हम लोग का जवाब क्या होता है, अरे कुछ नहीं, यानी कि नथिंग मच, ज्यादा कुछ नहीं, नथिंग मच। बढ़ते हैं आगे। एज यू प्लीज यानी कि जैसा आप चाहें। ऐसा कब हम लोग बोलते हैं कि अब भाई जैसा आप चाहते हैं कर लीजिए, है ना। जब सामने वाले को अपनी मर्जी चलानी है तो फिर पूछना क्यों है, जैसा आप चाहे कर लीजिए। एज यू प्लीज, जैसा आप चाहें, एज यू प्लीज। बढ़ते हैं आगे। नॉट अ बिट यानी कि थोड़ा सा भी नहीं। नॉट अ बिट यानी कि थोड़ा सा भी नहीं। Not a bit. Doesn't matter यानी कि कोई बात नहीं। डजंट मैटर यानी कि कोई बात नहीं। डजंट मैटर। हाउ फार कितनी दूर। हाउ फार कितनी दूर। हाउ फार। अगला है ही रोट उसने लिखा। ही रोट उसने लिखा। ही रोट। आई नो मुझे पता है। आई नो मुझे पता है। I know. Do not move हिलना मत। डू नॉट मूव हिलना मत। डू नॉट मूव। बढ़ते हैं आगे। स्टैंड अप खड़े हो जाओ। स्टैंड अप खड़े हो जाओ। Stand up. कम हियर यहां आओ। कम हियर यहां आओ। कम हियर। अगला है स्टे क्वाइट शांत रहो। स्टे क्वाइट शांत रहो। स्टे क्वाइट। डोंट क्राई रोना मत। डोंट क्राई रोना मत। Don't cry. He is foolish वह मूर्ख है। ही इज फुलिश वह मूर्ख है। ही इज फुलिश। फुलिश मतलब क्या होता है? मूर्ख, बेवकूफ, है ना। तो ही इज फुलिश वह मूर्ख है।
You are a freak, तुम सनकी हो। You are a freak, तुम सनकी हो। You are a freak. अब फ्रीक का मतलब क्या होता है समझिए, आपने बहुत बार ये शब्द जो है टीवी वगैरह में, मूवीज वगैरह में, वेब सीरीज वगैरह में सुना होगा। फ्रीक का मतलब क्या होता है? एक ऐसा इंसान जिसका कोई ठिकाना नहीं है होश का, वो कभी भी कुछ भी करता है, है ना, सनकी है बेसिकली। तो ही you are a freak, तुम एक सनकी हो। सोहन इज हैंडसम, सोहन सुंदर है। सोहन इज हैंडसम. अब हैंडसम जैसे शब्द का इस्तेमाल जो है वो किसी पुरुष के लिए ही किया जाता है। सोहन इज हैंडसम, सोहन सुंदर है। सोहन इज हैंडसम. बढ़ते हैं आगे। सुहानी इज ब्यूटीफुल. अब ब्यूटीफुल शब्द का इस्तेमाल लड़कियों के लिए किया जाता है। सुहानी इज ब्यूटीफुल, सुहानी खूबसूरत है। Suhani is beautiful. He is careless. Careless का मतलब समझिए, केयरलेस, केयरलेस, केयर का मतलब क्या होता है? परवाह। लेस का मतलब क्या होता है? नहीं करना या कम करना। तो केयरलेस यानी कि जो इंसान परवाह नहीं करता है या जो इंसान लापरवाह होता है। ही इज केयरलेस, वह लापरवाह है। He is careless. बढ़ते हैं आगे। यू आर वाइज यानी कि आप बुद्धिमान हैं। यू आर वाइज, आप बुद्धिमान हैं। You are wise. बढ़ते हैं आगे। यू आर सेल्फिश, तुम मतलबी हो। यू आर सेल्फिश, तुम मतलबी हो। You are selfish. बढ़ते हैं आगे। You are trustworthy, you are trustworthy मतलब आप भरोसेमंद है। अब समझिए, ट्रस्ट का मतलब क्या होता है? भरोसा। वर्थ का मतलब क्या होता है? लायक। यू आर ट्रस्टवर्दी यानी कि आप भरोसे के लायक हैं, आप भरोसेमंद हैं। You are trustworthy. बढ़ते हैं आगे। यू आर काइंड, आप दयालु हैं। यू आर काइंड, आप दयालु हैं। You are kind. बढ़ते हैं आगे। ही इज हार्ड वर्किंग, वो मेहनती है। He is hard working. Hard working का मतलब क्या होता है? जो बहुत मेहनत करता है, किसी भी काम को एकदम ठान लेता है तो करके रहता है, खूब मेहनत करता है जो, वो हार्ड वर्किंग होता है। ही इज हार्ड वर्किंग, वो मेहनती है। सोहन इज इरिटेटिंग. इरिटेटिंग शब्द का मतलब क्या होता है? जो चिड़चिड़ा होता है, जो हमेशा ना चिड़चिड़ाता है, जो आप कुछ भी करिए कुछ भी बोलिए हमेशा चिड़चिड़ाएगा। तो सोहन इज इरिटेटिंग, सोहन चिड़चिड़ा है। सोहन इज इरिटेटिंग, सोहन चिड़चिड़ा है। बढ़ते हैं आगे। I am optimistic. अब ऑप्टिमिस्टिक शब्द का अर्थ समझिए। ऑप्टिमिस्टिक का मतलब होता है आशावादी, यानी कि जिसको हर चीज में कुछ अच्छा दिखे, कुछ पॉजिटिव दिखे, हमेशा जीवन के प्रति जिसका नजरिया सकारात्मक हो, उसको ऑप्टिमिस्टिक बोलते हैं। I am optimistic, मैं आशावादी हूं। I am optimistic.
अब इसी का उल्टा होता है निराशावादी। आशावादी का उल्टा क्या होगा भाई? जो निराश रहता हो हमेशा, हर चीज में बुरा ही उसको नजर आता हो, हर चीज में नकारात्मक सोच रखता हो, तो उसको कहते हैं निराशावादी। तो अंग्रेजी में क्या कहेंगे? पेसिमिस्टिक। ही इज पेसिमिस्टिक, वह निराशावादी है। ही इज पेसिमिस्टिक। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। रीना इज टॉकेटिव, रीना बातूनी है। रीना इज टॉकेटिव, रीना बातूनी है। Reena is talkative. Suraj screamed, scream का मतलब होता है चिल्लाना। स्क्रीम का मतलब क्या होता है? चिल्लाना। सूरज स्क्रीम्ड, सूरज चिल्लाया। सूरज स्क्रीम्ड, सूरज चिल्लाया। वी लुक्ड, हमने देखा। वी लुक्ड, हमने देखा। We looked. It fell, यह गिर गया। इट फेल, यह गिर गया। It fell. You sat, sit का दूसरा फॉर्म सैट। यू सैट, आप बैठ गए। यू सैट, आप बैठ गए। आई स्लेप्ट, मैं सो गया। आई स्लेप्ट, मैं सो गया। I slept. They stood, वे खड़े हुए। दे स्टूड, वे खड़े हुए। They stood. Don't scream, चिल्लाओ मत। डोंट स्क्रीम, चिल्लाओ मत। Don't scream. Sheila cried, Sheila रो पड़ी। शीला क्राइड, शीला रो पड़ी। Sheila cried. The boy got off the car, लड़का कार से उतर गया। The boy got off the car, लड़का कार से उतर गया। The boy got off the car. बढ़ते हैं आगे। ही फॉरगॉट, वह भूल गया। ही फॉरगॉट, वह भूल गया। He forgot. She came here, वह यहाँ आई। She came here, वह यहाँ आई। She came here. We went there, हम लोग वहाँ जाते थे। We went there, हम लोग वहाँ जाते थे। We went there. Leela is beautiful, Leela सुंदर है। लीला इज ब्यूटीफुल, लीला सुंदर है। Leela is beautiful. Veena is sensible, अब सेंसिबल का मतलब क्या होता है? जो जिसमें जो सेंस वाली बात करे, जो समझदारी वाली बात करे। वीना इज सेंसिबल, वीना समझदार है। वीना इज सेंसिबल, वीना समझदार है। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे।
Suresh is opportunistic. अब अपॉर्चुनिस्टिक का मतलब क्या होता है? जो हमेशा अपॉर्चुनिटी ढूंढे। ये वर्ड बना है वर्ड अपॉर्चुनिटी से, मतलब मौका, अवसर। तो सुरेश इज अपॉर्चुनिस्टिक यानी कि सुरेश अवसरवादी है, जहां अवसर मिलता है वहां पे अपने फायदे के काम कर लेता है वो। तो सुरेश, सुरेश इज अपॉर्चुनिस्टिक, सुरेश आशा अवसरवादी है। सुरेश इज अपॉर्चुनिस्टिक, सुरेश अवसरवादी है। क्लियर है? बढ़ते हैं आगे। यू आर इंटेलिजेंट, आप बुद्धिमान हैं। इंटेलिजेंट का मतलब क्या होता है? बुद्धिमान। यू आर इंटेलिजेंट, आप बुद्धिमान हैं। You are intelligent. He is clever, clever का मतलब चतुर। ही इज क्लेवर, वह चतुर है। ही इज क्लेवर, वह चतुर है। बढ़ते हैं आगे। नेहा इज इमोशनल. इमोशनल मतलब जो बात बात पे बहुत ज्यादा भावुक हो जाए उसको इमोशनल कहते हैं। नेहा इज इमोशनल, नेहा भावुक है। नेहा इज इमोशनल. बढ़ते हैं आगे। कम विथ मी, मेरे साथ आओ। कम विथ मी, मेरे साथ आओ। Come with me. What do you want, तुम क्या चाहते हो। व्हाट डू यू वांट, तुम क्या चाहते हो। What do you want. What can I do for you, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। What can I do for you, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। What can I do for you. I want to eat something, मैं कुछ खाना चाहता हूँ। I want to eat something, मैं कुछ खाना चाहता हूँ। I want to eat something. I am feeling hungry now, मुझे अब भूख लग रही है। I am feeling hungry now, मुझे अब भूख लग रही है। I am feeling hungry now. Do it yourself, इसे स्वयं करो। डू इट योरसेल्फ, इसे स्वयं करो। Do it yourself. I don't know him, मैं उसे नहीं जानता। I don't know him, मैं उसे नहीं जानता। I don't know him. बढ़ते हैं आगे। I have seen you somewhere, मैंने तुम्हें कहीं देखा है। I have seen you somewhere, मैंने तुम्हें कहीं देखा है। I have seen you somewhere. I left, मैंने छोड़ दिया। I left, मैंने छोड़ दिया। I left. I apologized, apologized का मतलब माफी मांगना। मैंने माफी मांगी। आई अपोलोजाइज्ड, मैंने माफी मांगी। आई अपोलोजाइज्ड। बढ़ते हैं आगे। आई फेल्ट, मुझे महसूस हुआ। आई फेल्ट, मुझे महसूस हुआ। I felt. You heard it, आपने इसे सुना। You heard it, आपने इसे सुना। You heard it. We drank juice, हमने जूस पिया। We drank juice, हमने जूस पिया। We drank juice. I made it, मैंने कर दिखाया। I made it, मैंने कर दिखाया। I made it.
She brought water, वह पानी लेकर आई। She brought water, वह पानी लेकर के आई। She brought water. You hid it, अब हाइड का ही अगला फॉर्म है हिड। You hid it, आपने इसे छिपाया। You hid it, आपने इसे छिपाया। You hid it. You are brave, तुम बहादुर हो। You are brave, तुम बहादुर हो। You are brave. We have to take rest, हमें आराम करना है। We have to take rest, हमें आराम करना है। We have to take rest. बढ़ते हैं आगे। We will have to remember, हमें याद रखना होगा। We will have to remember, हमें याद रखना होगा। We will have to remember. They will have to talk, उन्हें बात करनी होगी। They will have to talk, उन्हें बात करनी होगी। They will have to talk. They will have to stop, उन्हें रोकना होगा। They will have to stop, उन्हें रोकना होगा। They will have to stop. You will have to jump, आपको कूदना होगा। You will have to jump, आपको कूदना होगा। You will have to jump. We will have to understand, हमें समझना होगा। We will have to understand, हमें समझना होगा। We will have to understand. How far is your home, आपका घर कितनी दूर है। How far is your home, आपका घर कितनी दूर है। How far is your home. I need your help, मुझे आपकी मदद चाहिए। I need your help, मुझे आपकी मदद चाहिए। I need your help. What would you like to have, आप क्या लेना चाहेंगे। What would you like to have, आप क्या लेना चाहेंगे। What would you like to have. घर पे मेहमान आते हैं तो क्या पूछते हैं, आप क्या लेना चाहेंगे या आप क्या लेना पसंद करेंगे। What would you like to have. बढ़ते हैं आगे। I can't disappoint you, मैं आपको निराश, निराश नहीं कर सकता। डिसअपॉइंट का मतलब क्या होता है, निराश करना। I can't disappoint you, मैं आपको निराश नहीं कर सकता। I can't disappoint you. Let us go together, चलो साथ चलते हैं। Let us go together, चलो साथ चलते हैं। Let us go together. Who is this guy, ये आदमी कौन है। Who is this guy, ये है आदमी कौन है। Who is this guy. Why don't you understand, तुम क्यों नहीं समझते। Why don't you understand, तुम क्यों नहीं समझते। Why don't you understand. You will have to go now, अब आपको जाना पड़ेगा। You will have to go now, अब आपको जाना पड़ेगा। You will have to go now. I want to talk to you, मुझे तुमसे बात करनी है। I want to talk to you, मुझे तुमसे बात करनी है। I want to talk to you.
Do it right now, इसे अभी करो। Do it right now, इसे अभी करो। Do it right now. They will have to run, उन्हें भागना होगा। They will have to run, उन्हें भागना होगा या उन्हें दौड़ना होगा। They will have to run. They will have to fight, उन्हें लड़ना होगा। They will have to fight, उन्हें लड़ना होगा। They will have to fight. They will have to surrender, अब सरेंडर का मतलब समझिए आत्मसमर्पण करना। They will have to surrender, उन्हें आत्मसमर्पण करना होगा। They will have to surrender, उन्हें आत्मसमर्पण करना होगा। They will have to surrender. I have to go, मुझे जाना है। I have to go, मुझे जाना है। I have to go. I have to sit, मुझे बैठना है। I have to sit, मुझे बैठना है। I have to sit. I have to study, मुझे पढ़ाई करनी है। I have to study, मुझे पढ़ाई करनी है। I have to study. मुझे काम करना है। I have to work, मुझे काम करना है। I have to work, मुझे काम करना है। क्लियर है? सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। ये डीएलएस यानी कि डेली लाइफ सेंटेंसेस बहुत ज़्यादा उपयोगी है आपके रोज़मर्रा के लाइफ में, इनको आप practice करिए, बड़े काम की चीज़ है और आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो क्लास जब इतने काम की है तो लाइक तो बनता है, और लाइक जब बन, बनता है मतलब आपको क्लास पसंद है तो शेयर बनता है। बिल्कुल कर दीजिए क्लास को लाइक और शेयर, और साथ में कमेंट करके बताइए कि ऐसे डीएलएस यानी कि डेली लाइफ सेंटेंसेस के क्लासेस आपको कैसी लगती हैं। इसके साथ ही आप सबके लिए गुड न्यूज़, बहुत जल्द लॉन्च करने जा रही हूँ तीन किताबें बैक टू बैक। एक होने वाली है हेल्पिंग वर्ब्स के ऊपर, एक होने वाली है डीएलएस यानी कि डेली लाइफ सेंटेंसेस के ऊपर, एक होने वाली है वर्ड्स यानी कि डेली लाइफ वर्ड्स के ऊपर डीएलडब्ल्यू। क्लियर? आपकी फेवरेट इसमें से कौन सी होने वाली है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही ये है हमारा फ्री स्पोकन इंग्लिश का कोर्स। जी हाँ, आपने सही सुना, फ्री कोर्स है ये। नाम है इसका साढ़े छह घंटे में अंग्रेजी बोलें, जिसमें आपको मिल जाती है सिक्सटी प्लस वीडियो क्लासेस। जी हाँ, सिक्सटी प्लस वीडियो लेक्चर्स इसमें आपको मिलती है और हर क्लास में आपका करता मिलता है करने के लिए होमवर्क, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि होमवर्क करेंगे तो practice होगी और practice होगी तो आपकी अंग्रेजी बढ़िया हो जाएगी। बिल्कुल फ्री वाली कोर्स है, फुल ऑन पैकेज है। ऐसा नहीं है कि फ्री कोर्स है तो कुछ कम ज़्यादा है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल फुल पैकेज वाली कोर्स है। तो डेफिनेटली आपको ये कोर्स बिल्कुल मंगवानी चाहिए अपने फ़ोन पे। कैसे मिल सकती है भाई फ्री वाली कोर्स? इस नंबर पर करिए व्हाट्सएप और मंगवा लीजिए इस कोर्स को अपने लिए अभी। इसी के साथ इसी के ऊपर बेस्ड ई बुक के फ्री सैंपल भी आपको मिल सकती है। कैसे?
बस जब लिख के भेजिएगा कि मुझे साढ़े छः घंटे वाली कोर्स चाहिए तो ये भी लिख दीजिएगा कि इसकी सैंपल ई बुक भी चाहिए। तो ये दोनों ही आपको हमारी टीम द्वारा भेज दी जाएगी। क्लियर? इसके साथ ही ये है बेस, ये है premium WhatsApp spoken English course, यानी कि प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश व्हाट्सएप की सहूलियत पर। इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। अब इंक्वायरी किस बात की करनी है कि क्या कोर्स है, कितने दिनों का है, होमवर्क कैसे मिलेगा, होमवर्क चेक कैसे होगा, क्लासेस का रूटीन क्या है, क्लासेस कैसे आएंगी और अगली बैच इसकी कब शुरू हो रही है। जी हाँ, ये बिल्कुल पूछना मत भूलिएगा कि इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। इसके साथ ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स, यानी कि इंग्लिश ग्रामर की बेसिक वाली कोर्स। कौन सी बेसिक वाली कोर्स भाई? वही बेसिक वाली कोर्स जिसमें जीरो से सिखाया जाता है। तो आप इसकी इंक्वायरी भी इस नंबर पर कर सकते हैं कि भाई क्या कोर्स है, कितने दिनों का है, कैसे आप, आपका मॉड्यूल क्या होगा सीखने का, ये सारी चीज़ें इसमें आपको बता दी जाएंगी। इसके साथ ही अब भाई बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं होता, लेकिन अभी आसान है क्योंकि बी बैंकर लेकर के आया है basic English grammar for kids, जो कि एक साइकोलॉजिकली डिजाइंड कोर्स है छोटे बच्चों के लिए, जिनमें जहाँ पे उनको खेल खेल में ग्रामर सिखा दिया जाता है, उनके कॉन्सेप्ट्स हो जाते हैं बिल्कुल बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसके अगली बैच कब शुरू हो रही है। ये है basic English grammar and writing for school, यानी कि आपकी राइटिंग का सोल्यूशन, यानी कि essay writing, debate writing, letter writing, notice writing, letter to editor and what not, ये सारी चीज़ इसमें आपको कराई जाती है और साथ ही कराया जाता है ग्रामर। ये दोनों ही चीज़ें बेहद ज़रूरी है अगर आप वाकई अपने स्कूल में इंग्लिश के पेपर में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं। तो जल्दी से इस नंबर पर इंक्वायरी करिए, पता कर लीजिए इसकी अगली बैच कब शुरू हो रही है। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जो किसी भी ऐसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। चाहे वो आपकी आरसी, चाहे वो आपका ग्रामर, चाहे वो आपकी वोकेबलरी, चाहे वो क्वेश्चंस ढेर सारे, बेसिक से लेकर के एडवांस तक सारी की सारी चीज़ें इसमें कराई जाती हैं। तो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही समय पर सही जानकारी पहुंचा पाएं। जानकारी मिलने में लगभग बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें और अगर मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाएं, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.